तो आज मेरा कैनेडा में हैं तीस राते तो आज कुछ मज़ेदार सा साउथ इंडियन खाने का दिल करा है क्योंकि मैं इंडिया बहुत मिस करी हूँ गवहां तो डोसा वगेर हम मैं काफी घर में भी बनाती है और बाहर भी जाके खाते हैं इंडिया मेरा फेवरेट हैं न्यू फ्रेंड्स कालनी में है करनेटि कैफे उसका डोसा बहुत यासम होता है तो आज हम थोड़ा बाहर जाएंगे बरफ तो बहुत है ठंड़ भी बहुत है लेकिन थोड़ा सा जाके बाहर दोसा खाकर आएंगे यहां पर अंजा पार करके है जगा वहां बहुत मज़िदार साउट इंडियन मिलता है और थाली सिस्टम है मेरे साथ अंजा पार की सहर पर जाने का जूई नाम लिया है उटके खड़े हो यह महाशे जो है यह वले महाशे एकदम से आके उपर बैठ जाता है क्योंकि यह कह रहा है जहां भी जाना है मुझ कुकी साथ जाएगा यह हर जगा इसको साथ चलना है जहां भी जाना है कुकी कुकी तो लीजिए हम बैठ गए हैं कारी में और हम जा रहे हैं अंजा पार और परफ को देखिये जरा कितनी चबर तस परफ है सड़क भी नहीं नजर आती है लेकिन बरस साथ करने वाली गाड़ी आती हैं यहां पर तो चलिए पहुंचते हैं अंजा पार और यह देखें यह कुछ विग्स ट्राइकर आ रहे हैं मेरी भावी मुझे वह करिया है विग्स ट्राइकरो अंजा पार पहुंच गया है हम बहुत ही बढ़िया पूरा साउड के इंडियन इन्होंने पूरा डेकोर जो किया हुआ है बढ़िया से यह देखें और सारी पेंटिंग्स भी ऐसी है पूरी इनकी बहुत सेमस है यह रेस्टरंट यहां पर काफी लोग आते खाने और उनका बुफे लगाता है जैसे दिखिए सालड है अचार चत्तियां और यह अच्छ वड़े हैं और यह पकोड़े हैं जो खत्म होगे और यह खाने में जैसे साउथ इंडियन दाल, सांबर, साउथ इंडियन स्टाइल सबजी हैं यह कुछ वैज बिर्यानी यह नॉन वैज भी है अगर अपने खाने हैं और यह पापड, चट्मियां और फूट्स हर आप जाएंगे बफे में वहापे फूट जुरूर कटावा मिलेगा आपको और यह कुछ पाइसम है और गुलाब जोगे हमने खूब थेर सारा खाना ले लिया है, डोजे है, सांबर है, अरसम है, चट्मी है, विरायता है, फूट सैलड है, पापड़ है, बिर्यानी है और ह बारिक शबजी हमने टेस्ट करने के लिये है, यह है पोड़ी डोसा इसके मेरी यह मसाला लगावा है और यह है मसाला डोसा यह मैंगो सालड है यह रसम है यह साबर है यह चक्नी है यह चिली भिंडी है और यह है की रिकार रायता और यह है बैट गुल्यानी और यह है मेधिल गड़ा और नहीं पता नहीं क्या क्या कुछ ह खेर सारा खाने खाने वनीगा